बड़े अलगी मूड में और बड़े अलगी अंदाज में नजर आ रहे हैं पवन सिंग जैसे मानों कि उन्हें लग रहा है कि भाई अक्ष्रा कितना भी बोले उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता वो जैसे हैं वैसे ही रहेंगे मस्त मौला और न किसी की कभी फिकर करने वाला जी हाँ आज कल सोशल मीडिया पर अक्ष्रा सिंग के बयानों की जड़ी लगी हुई है और पवन सिंग अपने भतीजे के साथ मस्ती के मूड में है जी हाँ अभी आप देख सकते हैं कितनी क्यूट और अडॉरिबल पिक लग रही है इनके भतीजे के साथ और इस वक्त पवन सिंग बड़े ही मस्ती की मूड में है वैसे पवन सिंग बॉस फिल्म के शुटिंग के दोरान भी आजकल मस्ती में ही दिखाई दे रहे है अपने आपको कैसे कूल और काम रखना है ये कोई इस समय पवन सिंग से सीखे जी हाँ उन्हें जरा भी फर्क नहीं पढ़ रहा है कि उन पर कितने एलिगेंस लग रहे है उन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है कि अक्षरा सिंग जमाने के सामने उनकी कितनी बड़ी रुसवाईया कर रही है उन्हें तो बस इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अपने आपको कूल और काम रखना है उन्हें काम पर और वर्क पर ध्यान देना है आपको यहाँ एक बात और बता दें कि आने वाले समय में पवन सिंग की जोड़ी आप चान्नी सिंग के साथ कई फिल्मों में देख सकते हैं कई फिल्मों में पवन सिंग की जोड़ी चान्नी सिंग के साथ आ रही है और इन दिनों अगर देखा जाए तो चादनी सिंग के साथ पवन सिंग की जो जोड़ी है made for each other वाली जोड़ी लगती है इन दोनों की जोड़ी compliment भी काफी एक दूसरे को करती है और अक्षरा सिंग का better replacement भी है वैसे जिस तरह की फोटोस इन दिनों पवन सिंग की social media पर आ रही है उसे देख कर ये लग रहा है कि पवन सिंग को अक्षरा सिंग के elegance से कुछ लेना देना नहीं है और वो ना की media के सामने आकर अपना पक्ष रखेंगे शायद वो बखू भी जानते हैं कि अगर मैं सही हूँ तो मुझे किसी को प्रूफ करने की जरूरत नहीं है हो सकता है इसी mood में पवन सिंग हो जिस वज़े से वो लोगों के सामने नहीं आना चाहते है और ना ही अपना पक्ष रखना चाहते हैं अगर पक्ष रखना ही होता तो अक्षा सिंग की तरह देव घरवाले स्टेश शो में ही वो रख चुके होते और कह चुके होते कि भाई क्या है और क्या नहीं है उन्हेंनों तो सीदे ही कहा कि मैं बाबा भोले नात के दरबार में खड़ा हूँ जो सही होगा उसके साथ सही होगा और जो गलत होगा उसके साथ गलत होगा इतने दबंगई के साथ तो वही इंसान कह सकता है कहीं न कहीं सही हो भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल नभूलिए झाल झाल